तो या फ्रिकन नाशनल कॉंग्रेस इसकी शुरुवात हुई बाद में अफ्रिकन नाशनल कॉंग्रेस के लीडर बने लेल्सन मंडेला ठीक है और मंडेला साथ इनके बारे में जैसे देखें तो एक बेसिक थोड़ा सा आउटलाइन आपको जैसे बताते हैं तो 1910 आफ्रेकन नाशनल कॉंग्रेस की शुरुआत हुई एन रिस्पॉंस तू अपार्थाइड इस सिस्टम को यह जो 20% जमीन वह उसमें ब्लाक लोग भी हैं और वी जो इदर उदर से लोग हैं वो सब लोगों के पास तो यह सीन है अब इसमें सेग्रिगेशन जब हो रहा है तो आपकी जिंदगी कैसे टर्न आउट करेगी यह डिपेंड करता आपके स्कूल में जाएंगे आपको कैसी जॉब मिलेगी आप बिजनेस करेंगे कहां पर कर पाएंगे किस एरिया में क्योंकि हर जगा के हर रेस के जगहें अलोटेट और उस जगह से आप बाहर नहीं जा सकते और इसके बाद जो इन्हों इन्होंने जो काम किया कि ब्लाक रूरल पॉपिलेशन को इन्होंने छोटे-छोटे कंटेंडमेंट एरियास में डाला यह बहुत-बड़ा के लिजे बहुत ही बुरा इन्होंने काम किया जिसकी वज़े से और भी ज्यादा अप्रोर हुआ 1940 तक आते आते मंडेला ने जोइन किया यह मंडेला का पुराना लाइफ बाद में कभी डिसकस करेंगे यहां स्टूडेंट के तौर पर पढ़ाई लिखाए करने के बाद इन्होंने यूथ विंग जोइन किया आफ्रिकन नाशनल कॉंग्रेस का और यह और्गनाइजेशन म तो जलाएंगे तो जो गांधी ने शुरुवात करी थी कि जैसे यह हुआ था कि सारे इंडियन्स को अपना यह रखना आइकाल्ड बनाना है तो यह मतलब आइकाल्ड हमेशा रखने हैं तो आइडी बनाने का तो को ऐसा इसा इसू नहीं लेकिन आपको कि हमेशा रख और आज भी इनकी कब्रें इस तरीके से हैं कि जो फ्रोटेस्ट मारे गए इसके चलते जो आफ्रिकन नाशनल कॉंग्रेस है और भी जो ब्लाक लोग है इन्होंने बॉंबिंग शुरू कर दी गवर्मेंट ऑफिसेस की अटाक करना शुरू कर दिया वाइट लोगों के क्योंकि नाशनल करने लगें और जब बॉइलेंट मेथर्स का यूज करने लगे तो सरकार और ज़्यादा वोइलेंट हो जाती है तो टैंक लेके घुश जारें ब्लाक हाउस होल्ड्स में हजारों लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं तोर्चर कर रहें हैं यह सब कुछ हो रहा है और इसके नतीजे में ये लोग भी कर रहे हैं, तो ये एक तरीके से लड़ाई पूरी छिड़ी हुई है, 1962 में मंडेला को होता है उम्रकैज, और इसके बाद उम्रकैज में इनको खूब हाड लेवर की जॉब मतलब काम दिया गया, जेल में से पत्थर तुड़वाय जाते थे औ 20 साल, और जब ये जेल में थे, तो फ्री मंडेला कैमपेंज चले, साउथ आफ्रिका में और बाकी दुनिया की हिस्सों में भी, इसके बाद जैसे जैसे सरकार पे दबाव पड़ रहा था, फ्री निलसन मंडेला, कि सरकार नहीं सोचा था, कि मतलब लोग भूल जाएंगे निलसन मंडेला को, लोगों ने इनको जिन्दा रखा अपनी यादों में, और पूरे मुवमेंट का बेस बना दिया कि आप पॉलिटिकल प्रेजनर्स को छोड़िये, और फ्री निलसन मंडेला, तो ये जेल में थे 20 साल, इन फाक्ट पूरा टाइम देखे तो 27 साल जेल में आजादी मिल चुकी थी, मतलब more or less, जब मिलने माली थी तभी जेल से बाहर, इनको छोड़ा गया, फिर इनकी महानता के कई सारे आस्पेक्ट्स हैं, सरकार ने इनको ओफर दिया कि हम तुमें छोड़ देंगे, इनको जेल में रह वे कब 10-12 साल हुए थे, सरकार ने ओफर कि हम तुमें रहा कर देते हैं, सोचे इस बीच इनकी, ये मदर की डेथ हुई, इनके फैमिली में और भी एक दो डेथ हुई, ना इनको जाने दिया किसी से मिलने दिया गया, ना ही किसी घर वालों को इन से मिलने दिया गया, ये इतने बुरे हाल इनके कर रखे दे, इनको क और यह symbol of freedom बन गया है इस तरीके से और 1970s का टाइम आता है government repression और बढ़ जाता है क्योंकि blacks और जादा लडाई कर रहे थे फिर इसके बाद 70s के टाइम पे एक नई पार्टी बनती है जिसके प्रेजिदेंट से P.W. बो था इनके राज में यह हुआ कि इन्हों ने थोड़ा सा चीजों को बेटर किया थोड़ा सा बहुत जादा ने कि यह जो segregation का सिस्टम में इसके rules को थोड़ा सा रिलाक्स किया अब 1982 तक आते आते यह इतना बड़ा एक मुद्दा बन गया था कि international community ने South Africa को boycott करना शुरू किया तो 1982 से boycott movement शुरू हो गए पूरे दुनिया भर में कि South Africa अगर इतना गलत काम कर रहा है तो हमें South Africa से ना कुछ खरीदना है ना इनको कुछ बेचना है इस चीज़ को कहते हैं sanctions तो कई देशों ने sanction लगाए South Africa पर कि आप इतना अत्याचार अगर नहीं रोकोगे तो हम आपसे कोई वास्ता नहीं रखेंगे इनके athletes को खिलाडियों को कहीं participate नहीं करने देते थे इनके यहां कोई नहीं जाता थे तो इस तरीके से और और यह सिर्फ सरकारों के level पे नहीं आम जनता ने इतना प्रेशर डाला है और जब इतना प्रेशर इन पे पड़ा तो इसके चलते मतलब वही एक चीज होती है जब कोई ताकतवर है आप उसे ताकत से नहीं हरा सकते हो और आप कुछ कर नहीं सकते हो दूर दराज के देशों में बैठके आप साउथ आफरिका जाके वाँ कुछ नहीं कर सकते हो तो आप शर्मिंदा तो कर सकते हो कोई इनके साथ sports नहीं केलेगा तो इस तरीके से उनके सारे items, products का boycott किया तो इसका काफी बुरा असर पड़ रहा था तो इन सब के चलते PW बोथा थे इन्होंने थोड़ा सा relax किया अपने systems को कि जो pressure बन रहा था international community से तो अब थोड़ा सा better करने के लिए चीजों को बोथा एक नया संविधान लाते हैं जिसमें Asians और colored लोगों को इन्होंने थोड़े जादा अधिकार दिये लेकिन blacks के लिए कुछ नहीं किया तो इन्हें लगा कि movement कमजोर हो जाएगा लेकिन हुआ ऐसा कुछ नहीं public ने कुछ भी इनकी बात का समर्थन नहीं किया public की सारी parties ने मिलके बनाए United Democratic Front सारी पार्टी उने मिलके चाहिए Asians की पार्टी, colored लोगों की पार्टी, blacks की पार्टी और अलग-अलग विचारधारा उने सब में मिलके यह United Democratic Front बनाया और struggle चलता रहा इनके अंदर क्या डर था, white लोगों के अंदर, black लोग अगर यह कह रहे हैं कि हमें यहां पे एक देश बनाया जाए चुनाव होगा, तो जाहिर सी बात है कि अगर सब को vote देने का अधिकार मिल जाए, तो 80% तो black है, सरकार भी इनकी बनेगी, तो जैसे इनकी सरकार बनेगी यह तो हमें नोच खाएंगे, हमारी जमीने ले लेंगे, हमारे बिजनेसे लेंगे, हमें नोच खाएंगे लोगों, वो एक डर था इन सब के अंदर, तो चाहे कुछ भी करना पड़े, इनको चाहे जितना मारना पड़े, करो, लेकिन यह पावर में आगे तो यह हमें नोच तो ये दर्ख इनके अंदर बैठा हुआ था तो 1985 तक आते आते बोथा ने अग्यान मंडेला को फिर से एक ओफर दिया यहां पे इनको जेल में रहते 20 साल हो चुके थे कि बोथा को यह ओफर दिया कि हम आपको छोड़ने तयार हैं लेकिन आप प्रॉमिस करो कि जब जेल से बाहर आओगे तो आप लोगों को यह अपील करोगे कि वाइलन्स ना करें मंडेला ने फिर से इंकार कर दिया कि मुझे डाले रो जेल में मुझे कोई जल्दी है मैं अपनी शर्तों पर बाहरा हूंगा कि जब आप वो शर्ते मानने तयार होगे कि सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ा जाए और यह सब कुछ हो तब ही बाहरा हूंगा नहीं तो मर जाने तो वैसे भी क्या ही रखता है और यह जो ही मना कर देते थे निल्सन मंडेला यह सब छपता था दुनिया बर के अकबारों में कि यार यह ऐसा ऐसा हो रहा है और इनकी पॉपुलारिटी बढ़ती जा रही थी अब इसके बाद 1985 तक आते थे दुनिया का इतना प्रेशर पड़ चुका था और वैसी भी 1985 बहुत मॉडर्ण टाइम से फिफ्टी सिक्स्टी वो टाइम था कि हां राज चल रहा है इंपिरियलिजम का और आजादी की लड़ाईयां हो रही सिक्स्टी तक आते आते तो सब मॉडर्ण स्टेट बनते जा रहे थे आफ्रिका में कितने सारे देश थे जो सिक्स्टी सेमिंटी में देश बन चुके तो एटी तो काफी मॉडर्ण टाइम था कि मतलब यहां दुन लिब्रिल खयालाद के आदमी थे और यह समझते थे कि हवाएं किस करफ चल रही है और बदलाओ आ रहा है हम बदलाओ को बहुत देर तक नहीं रोप पाएंगे और अगर हम लड़ते रहे तो यह पक्ता नोच खाएंगे यह बात को कहें ठीक है तो इन्हें डी क्लर्क का य 1990 में पूरे जितने पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं इन्होंने सब को रिहा कर दिया इंक्लूडिंग नेलसन मंडेला और नेलसन मंडेला जब बाहर आते हैं देश से मतलब जेल से तो उस टाइम पे साउथ आफ्रिका के जो हाल थे कि वाइट्स ब्लाक्स कलर्ड एशिंस और इसमें भी सब लोग अलग-अलग विचार धाराओं के हैं कि कुछ कॉम्यूनिस्ट हैं कुछ और रैडिकल हैं कुछ revolutionaries हैं कुछ anarchist हैं तो सब को ये साथ लाना एक साथ एक टेवल पर और ये कहना कि नहीं हमें साथ में काम करना है बहुत बड़ा रोल था इनका मंडेला न नेशन में स्टेबिलिटी रहा फुन खरावत जादा हुआ नहीं 1993 में इन्होंने डिसाइड किया कि हम पहले फ्री एलेक्शन करवाएंगे साथ आफ्रिका में और इस सब के चलते नोबल प्राइस दिया गया मंडेला और क्लर को अब चुनाव होते हैं 1994 आफ्रिकन नाशनल कॉंग्रेस को मेजॉरेटी मिलती है मंडेला बनते हैं प्रेजडेंट और अपना वाइस प्रेजडेंट की बनाते हैं डीकलर को और यह दिखाने का एक तरीका था कि हमें लड़ाई नहीं करने इसे हमें आक्चुली सोलुशन्स पर काम करना है